Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए फिर से अपडेट, यानी कि इस स्टॉक के बारे में हमने बहुत टाइम पे बात करी है और राइट टाइम पे हमने इस स्टॉक का रिव्यू आपको दिया, बिल्कुल एग्जैक्ट राइट टाइम पे। और India का Alibaba इस स्टॉक को मैं कहता हूँ टारगेट 10,000 प्लस का, मतलब आने वाले समय में इतना ज़बरदस्त टारगेट ये दे सकता है। पिछले पिछले 4 से 5 महीनों के अंदर ये स्टॉक डबल से ऊपर आ चुका है, लेकिन अभी डबल से ऊपर एक बहुत बड़ा बबल बनेगा, वो बबल आप देखना और प्रॉफिट बुक करना बबल बनने बनते टाइम पे। चलिए बात करते हैं स्टॉक की डिटेल में, और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे Indiamart Intermesh लिमिटेड की। Indiamart Intermesh को Alibaba क्यों कहा जाता है, चलिए बिजनेस के मॉडल पे, बिजनेस मॉडल क्यों इंपॉर्टेंट इसका है। देखिए आज की डेट में अगर आप देखो इंडिया के अंदर, अगर मैं कहूंगा इस स्टॉक में अगर यहाँ पे कोई बड़ा प्लेयर इस सेगमेंट में आता है तो इसको सबसे पहले खरीदने की सोचेगा। अब आप कहोगे क्यों, ऐसा क्या है? इसके पास डेटा है, डेटा। मैंने इसके बारे में बहुत सारी वीडियोस क्रिएट की है, कुछ के मैं आपको लिंक्स दूंगा जो टाइम पे आपके लिए क्रिएट की थी, ताकि टेक्निकल एनालिसिस पे भी आप देख पाओ, उनको समझ पाओ, ताकि आप रिव्यू। लेकिन इस कंपनी के पास क्या है, डेटा। अब आप कहोगे डेटा का मतलब क्या? डेटा की बहुत बड़ी वैल्यू होती है मार्केट में, और इस कंपनी के पास बहुत सारे छोटे बड़े हर तरीके के सेलर बायर जो कि होलसेल में माल खरीदते हैं, उस तरीके से चाहे किसी भी तरीके का प्रोडक्ट आप सर्च कर लीजिए Indiamart Intermesh में बहुत सारे बाय, एक बायर और सेलर को जोड़ने वाला एक मार्केट है अपने आप में, बड़ी मार्केट में इसको कहूंगा। Amazon डॉट कॉम आपने सुना होगा, अमेजन डॉट इन आपने सुना होगा। वहां पे क्या होता है, मेजरली रिटेल इन्वेस्टर जो है वहां पे, मैं कहूंगा रिटेल बायर्स वहां पे जनरली आपको मिलते हैं। लेकिन Indiamart Intermesh में बल्क थोक के भाव खरीदने वाले लोग आपको मिलते हैं। सेलर्स, भाई सेलर अगर बड़े नंबर, अगर आप सेलर हो, मैं कहूंगा किसी भी इंडस्ट्री में आप काम कर रहे हो और आपका माल जाता है और आपको इंडिया मार्ट के बारे में पता नहीं है, तो भाई स्टॉक तो बात की बात है, पहले इसके ऊपर वैसे फोकस कीजिए Indiamart Intermesh. अब इस कंपनी को देखिए, मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ता बढ़ता 15,000 करोड़ के पास आ चुका है। प्राइस अभी देखिए फिफ्टी टू हंड्रेड के आसपास है, पी रेशियो सिक्सटी के आसपास है, लेकिन ये पी कहीं ऊपर जाने वाला है। पीजी रेशियो बहुत ही बढ़िया, return on capital employed, return on equity कोई कमी नहीं है। Profit growth, sales growth, fundamentally strong share मैं इसको कहूंगा, इसीलिए आपको इसकी वैल्यू भी दिख रही है। जरा देखिए स्टार्टिंग के सालों में लॉस और उसके बाद प्रॉफिटेबिलिटी, अनलिमिटेड प्रॉफिटेबिलिटी और रेवेन्यू ग्रोथ भी आप देख सकते हो क्लियरली। 170 180 करोड़ से रेवेन्यू बढ़ता बढ़ता 650 करोड़ के पार। और अगर मैं क्वार्टरली बेसिस पे देखूं तो पिछले साल दिसंबर में, बस सितंबर में 9 करोड़ का प्रॉफिट था, लेकिन इस बार 70 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया कंपनी ने। भैया लॉकडाउन अगर गया सब कुछ, देखिए लॉकडाउन गया सब कुछ, ऐसी सिचुएशन में जब कंपनीज घबरा रही थी, Indiamart Intermesh जून के क्वार्टर में 74 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया था और सितंबर में 70 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया। ये तो वो क्वार्टर्स हैं, मार्च जून सितंबर, ये तीन क्वार्टर वो हैं जब कंपनीज की हालत खराब थी, लेकिन Indiamart Intermesh चमक रहा था। तो इसीलिए इस स्टॉक को देखते रहिए, समझते रहिए। और अभी मैं आपको इस स्टॉक की थोड़ा सा और डिटेल आपको दिखाता हूँ। देखिए इसके बारे में मैं आज क्यों वीडियो लेके आया हूँ उसके बारे में भी बात करूंगा। म्यूचुअल फंड वाले मार्च क्वार्टर, सितंबर जून क्वार्टर और सितंबर क्वार्टर लगातार माल खरीदते जा रहे हैं। फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशक देखिए लगातार माल खरीदते जा रहे हैं और सितंबर क्वार्टर में तो इन्होंने भर लिया माल, मान के चलिए 10% से 21% तक पहुंच चुके हैं। लेकिन रिटेल निवेशक देखिए, रिटेल निवेशक ऐसे शेयर से थोड़ा सा शर्माता है, थोड़ा सा लेट आता है, क्योंकि उनको इन शेयर्स के बारे में काफ़ी लेट पता चलता है। और बल्कि हम तो इस शेयर को आपको जब से ये मार्केट में आया आईपीओ से, तब से इसके बारे में आपको रेगुलर बेसिस पे बताते रहते हैं, क्योंकि ये वैल्यू शेयर है, क्वालिटी शेयर है। छत्तीस हजार रिटेल निवेशक कुल इन्वेस्टेड है। लेकिन जरा देखिए म्यूचुअल फंड वालों की जैसी नज़र इसमें पड़ती गई और ये नज़र ऐसी पड़ी कि इनके सात लाख साढ़े सात लाख शेयर्स थे, जो कि आज की डेट में मोर देन ट्वेल्व लाख शेयर हो चुके हैं। डबल डबल देखिए यहाँ पे 2.58% से 4.33% डबल के आसपास पहुंच चुका है। फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों को देखिए क्या इन्होंने किया, 10% से 21 से 22%, देखिए डबल से भी ज्यादा, मतलब कि लगातार धीरे धीरे जब मौका मिल रहा है ये लोग खरीदते जा रहे माल को। लेकिन जब बबल बस्ट होगा ना तो ये बेचेंगे, तब आएगा रिटेल निवेशकों को, जब ये 10,000 पहुंचेगा तब रिटेल निवेशक कहेंगे यार अब खरीद लेते हैं। अब अब ये तो हो गया भाई, ये तो आपने डिटेल देखी। और आज की डेट में इसका प्राइस देखिए फिफ्टी टू हंड्रेड के आसपास पहुंच चुका है, ढाई परसेंट की तेजी देखने को मिली, छप्पन परसेंट की डिलीवरी। लेकिन आज ये स्टॉक का वीडियो मैं आपके लिए क्यों लेके आया हूं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट जरा देखिए। सबसे पहले इसके बारे में जब हमने लास्ट टाइम पे बात करी थी, सब सब ये स्टार्टिंग करेक्शन के टाइम का वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ। जुलाई इक्कीस का ये वीडियो है और जरा सुनना, जरा सुनना मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ, जरा तसल्ली से सुनना इसको, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जरूर दूंगा, उसको देखना भी।
आसपास बढ़िया मौका आपको ये एंट्री का, ये बाईस सौ तेईस सौ के आसपास ये करेक्शन रिजॉल्व होगा और आपका स्टॉप लॉस आपके पास तैयार बैठा है दो हजार का। और मुझे लगता है कि कल की डेट में तो ऑलरेडी ये पार हो जाएगा, बट देखिए करेक्शन।
तो ये देखिए, ये हमने आपको जुलाई 21 को यहाँ पे बताया था कि भैया ये जो करेक्शन आई है ये कभी भी रिजॉल्व हो सकती है। 2200 का लेवल पार हो जाए तो मजा ही मजा है, स्टॉप लॉस 2000 के पास का आपका है। और ये वीकली चार्ट है, मतलब लंबे वक्त को जो इन्वेस्ट करते हैं ना लंबे वक्त के लिए, उनके लिए। और सोचिए जुलाई 21 और आज की डेट दिसंबर 21, जुलाई से लेके आप दिसंबर तक, जुलाई से लेके दिसंबर तक, अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, 4 महीने, दिसंबर भी जोड़ लो 5 महीने, 2200 का शेयर 5200 के लेवल के पास पहुंच चुका है। लेकिन आज का वीडियो लेके आए, फिर से बात करेंगे, उसके बाद फिर से इसका एक वीडियो और आपके लिए क्रिएट किया था। देखिए फिर से फॉलो अप वीडियो अगस्त 24 को क्रिएट किया था और उसके बाद फिर हमने इसका वीडियो आपके लिए क्रिएट किया था। जब ये भाग रहा था तब हम कह रहे थे भैया अब तो भाग चुका है, थोड़ा सा इंतजार रखिए, फिर से मौका आपको मिलेगा। मतलब मतलब करेक्शन जब आती है तभी आपके लिए अपॉर्चुनिटी होती है। तो मैं आपको सीधे लेके जाता हूँ चार्ट पे। चार्ट पे क्यों हमने जुलाई 21 को कहा था भैया करेक्शन रिजॉल्व हो रही है और क्यों आज ये वीडियो लेके आए हैं आपके लिए, जरा तसल्ली से देखिए। ये वो टाइम फ्रेम था, ये वो जुलाई का महीना था। जुलाई के महीने को थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे एलेबोरेट करता हूँ। ये पार्ट देखिए, ये जुलाई का महीना करेक्शन जो हमारी मंथली की थी वो रिजॉल्व होती हुई नजर आ रही थी वीकली के साथ साथ, इसलिए हम आपको कह रहे थे कि भैया लेवल जो है वो पार हो रहा है तो तैयार हो जाइए। और सिमिलर सिचुएशन अभी हमको देखने को मिल रही है, पिछले दो महीने का करेक्शन पार होता हुआ नजर आ रहा है, इसीलिए वीडियो आपके लिए फिर से क्रिएट कर रहे हैं। और आज की डेट याद रखें, फॉलो अप वीडियो क्रिएट करते रहेंगे क्योंकि क्योंकि हमें ये डर नहीं होता कि अगर स्टॉक नीचे चला जाए तो हम फॉलो अप वीडियो नहीं क्रिएट करेंगे। देखिए स्टॉक नीचे चला जाए आपकी थीसिस के अगेंस्ट जाता है तो उसकी तैयारी तो हमारे पास सबसे पहले रहती है। क्या रिस्क मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट हमारा टॉप प्रायोरिटी रहता है, चाहे कुछ भी कहो, क्योंकि रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है मार्केट में। अब ये देखिए, ये वीकली चार्ट है और जुलाई 21 की सीरीज की हमने बात करी थी। किसकी बात करी थी? जुलाई 21 के। तो ये वो जुलाई का महीना है, 13 जुलाई व 6 जुलाई वाला वीक, ये जुलाई देखिए, ये वाला वो वीक था और इसीलिए हमको दिखा था तो हमने आपके साथ शेयर किया। तो यहाँ पे जो हमारा स्टॉप लॉस था क्या था, ऑलमोस्ट 2000 के लेवल के आसपास, इसीलिए स्टॉप लॉस आपको बताया गया था कि रिजॉल्व हो रहा। और उसके बाद सोचिए तो क्यों हम क्यों हम मिनिमम रिस्क के साथ काम करने की आपको कहते हैं। देखिए मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट, और उसके बाद सेकंड लेवल की अपॉर्चुनिटी जो थी वो अगस्त में आई थी, इसलिए अगस्त में ये देखिए ये सेकंड अपॉर्चुनिटी, ये पहली अपॉर्चुनिटी, ये सेकंड अपॉर्चुनिटी, ये और भी कम रिस्क वाली अपॉर्चुनिटी थी। और गेन तो आपने देख ही लिया होगा भाई, पेन नहीं बल्कि गेन ही गेन। लेकिन फिर से वीडियो लाने का मतलब इतनी बड़ी करेक्शन, पिछले 2-3 महीनों की करेक्शन, लेकिन स्टॉक नीचे जाने का नाम ही नहीं ले रहा और बल्कि ये करेक्शन रिजॉल्व होती हुई दिख रही है। और बाइंग बायर्स का प्रेशर देखिए, तो मैं कहूंगा अगर मुझे यहाँ पे इन्वेस्ट करना है तो मौका जरूर है, मौका है, लेकिन रिस्क मेरा इस नीचे, अगर मेरे बड़ी थीसिस है वीकली मंथली के हिसाब से मैं सोच रहा हूं तो 4400 से थोड़ा ऊपर ये 45 4600 के आसपास मेरा स्टॉप लॉस रहेगा। और अगर चीजें मेरे अगेंस्ट जाती है, मेरे प्लान के अगेंस्ट जाती है, क्योंकि जो मैं सोच रहा हूं अगर वो ऐसा हो ही नहीं रहा तो मुझे बने क्यों रहना है स्टॉक में, जरा ये सोचिए, तो मैं निकलूंगा ही निकलूंगा। और अगर मेरी थीसिस इंटैक्ट है, अगर मैं लॉन्ग टर्म में सोच रहा हूँ तो मैंने ऑलरेडी अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करूंगा। अगर यहाँ से रैली स्टार्ट हो जाती है तो मेरा ये स्टॉप लॉस जो यहाँ से उठ के यहाँ गया, यहाँ से उठ के यहाँ तक पहुंच जाएगा।
तो ये बेसिक चीज़ आपको रखनी है। अब आप कहोगे यार मैंने स्टॉप लॉस लगाया था 2000 पे और अब तक उसको आपने कहा यार अगली करेक्शन अब आई है और अब ये रिजॉल्व होती हुई नजर आ रही है और अगर ये और नीचे गिर जाए तो आप कहोगे यार नहीं यार मैं तो बने रहूंगा इसके साथ। भैया अपने प्रॉफिट को भी तो बचाना एक कला है, प्रॉफिट भी तो आपको बचाना है, जरा सोचिए। और डेली टाइम फ्रेम पे जो सिचुएशन यहाँ पे देखने को मिल रही है, क्या पॉजिटिविटी आ रही है भाई? पॉजिटिविटी देखिए, इसीलिए मैं आज आपके लिए फिर से ये वीडियो क्रिएट कर रहा था, क्योंकि ये जो वॉल्यूम मुझे देखने को मिला कुछ दिन पहले और उसके बाद करेक्शन देखने को मिला, तो मुझे लगा हाँ भाई ये अब जो है लंबी रेस फिर से तैयार हो रही है। लंबी रेस तैयार हो रही है तो तैयारी से पहले हम भी तैयारी कर लेते हैं, कमर कस लेते हैं। और अगर कोई डेली के हिसाब से सोच रहा हो तो उसका स्टॉप लॉस और ऊपर बढ़ के यहाँ पे चला जाता है। तो सब कुछ डिपेंड करता है आपके गोल के ऊपर, आप सोच क्या रहे हो, आप करना क्या चाहते हो। जिस दिन आपने ये समझ लिया ना कि Stock Market में आप करना क्या चाहते हो, आप स्टॉक में इंट्राडे करना चाहते हो, आप स्टॉक में डेली थीसिस के ऊपर काम करना चाहते हो, वीकली के ऊपर, मंथली के ऊपर। डेली थीसिस मतलब ये है मेरा कि वन डे चार्ट को प्ले कर रहे हो, डेली वाला चार्ट, एक कैंडल एक दिन की, वीकली वाले चार्ट को प्ले कर रहे हो, एक वीक की एक कैंडल, इस तरीके से मेरा मतलब है। तो समझ रहे हो आप इस बात को। तो देखिए करेक्शन के टाइम पे करेक्शन रेजोल्यूशन की प्रोग्रेस बढ़ रही है, तो उसी से पहले आपके लिए वीडियो क्रिएट कर दिया। और पिछला वीडियो जो हमने जुलाई 21 को क्रिएट किया था भाई, वो तो मतलब मैं कहूँगा अगर आप उसको तसल्ली से फिर से देखोगे तो आपको बहुत बड़ी, बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग मिलने वाली है। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और अगर आपको भी इस तरीके से टेक्निकल एनालिसिस सीखनी है तो आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.